A rank hunter, episode 233 से लेकर 234 तक। एपिसोड 233 एक दिन, दो दिन और फिर तीन दिन। तीन दिन पहले ही गेट्स ने खुद को दुनिया के सामने प्रकट किया था। गेट्स और उनके पड़ोसी देशों में नागरिक अशांति फैल गई और हर गुजरते दिन के साथ यह और भी हिंसक होती गई। ऐसा इसलिए था क्योंकि इनमें से किसी भी देश ने अभी तक कोई व्यवहार्य प्रतिक्रिया नहीं दी थी। नागरिकों की क्रोधित भीड़ सड़कों पर उतर आए और हिंसक प्रदर्शन करने लगी, ताकि अपनी सरकारों पर प्रतिकारात्मक उपाय करने के लिए दबाव डाला जा सके। इस बीच, समाचार स्टेशनों ने स्थिति की गंभीरता पर जोर देते हुए लगातार प्रदर्शनकारियों की तस्वीरें दिखाईं, जिनकी संख्या दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही थी, तथा विशालकाय गेट को चुपचाप आसमान में ऊपर तैरते हुए दिखाया। अब सुपर मैसिव गेट्स के नाम से मशहूर इस घटना को आसमान में देखे हुए पचहत्तर घंटे से ज़्यादा हो चुके हैं। हालाँकि, सरकार ने अभी तक इस पर कोई टिप्पणी नहीं की है। वहाँ, जैसा कि आप देख सकते हैं, प्रदर्शनकारी हमें जवाब दो, सरकारें लिखे हुए तख्तियाँ लेकर घूम रहे हैं। प्रदर्शनकारियों की संख्या हर गुजरते दिन के साथ बढ़ती जा रही है, और चिंता यह है कि यह अस्थिर माहौल टूटने के बिंदु पर है। ये दक्षिण कोरिया में पहली बार दिखाई देने वाले सुपरमैसिव गेट की तुलना में पूरी तरह से अलग नज़ारा था। विशेषज्ञों ने जल्दी ही यह पता लगा लिया कि वहाँ चीज़ें अलग तरह से क्यों सामने आईं। कारण बहुत सरल था। एक तरफ, कोरियाई शिकारी संघ की त्वरित प्रतिक्रिया ने भी अपनी भूमिका निभाई। जैसे ही गेट दिखाई दिया, उन्होंने देश के हर एक शिकारी को राजधानी शहर में बुला लिया। दूसरा भाग कोरियाई लोगों द्वारा महसूस की गई सुरक्षा की मनोवैज्ञानिक भावना से संबंधित था, क्योंकि उन्हें इस बात का एहसास था कि उनके देश में सबसे महान जीवित शिकारी मौजूद है, जो सभी विशेष प्राधिकारी रैंक के शिकारियों से अधिक है। विशेष रूप से आयोजित एक टीवी शो में बोलने के लिए आमंत्रित विशेषज्ञों में से एक ने कैमरे के सामने यह बात कही। हंटर मिस्टर वीर ने अकेले ही दो रैंक एस डेंगॉन ब्रेक का ख्याल रखा। चींटियाँ और दिग्गज एक साल के अंतराल में उन्होंने अपने हाथों से इतिहास की दो सबसे कुख्यात घटनाओं को सुलझाया। जापान के विशालकाय डेविल्स का जिक्र करने की भी कोई आवश्यकता नहीं थी। जेजू द्वीप पर एंट्स के हमले के दौरान विश्व का ध्यान पहले से ही उनकी ओर आकृष्ट हो चुका था। इस विषय पर और क्या कहा जा सकता है, जब विशिष्ट प्रसारण अधिकार प्राप्त टीवी स्टेशन ने कथित तौर पर एक ही बार में पिछले तीन वर्षों के लाभ के बराबर राजस्व अर्जित कर लिया हो। सिर हिलाओ, सिर हिलाओ। एमसी ने अपने आप ही अपना सिर हिला दिया, जबकि विशेषज्ञ ने अपनी तर्जनी से उसकी कनपटी पर हल्के से थपथपाया। और यही कारण है कि कोरियाई नागरिक स्वाभाविक रूप से अपने मन में इस बात पर विश्वास करते हैं। उन्हें विश्वास है कि चाहे उन्हें कितना भी खतरा क्यों न हो, हंटर मिस्टर वीर आएँगे और उससे निपटेंगे। यही कारण था कि 10 लाख से अधिक लोगों की आबादी वाले एक राजधानी शहर के आसमान पर एक अति विशाल द्वार के प्रकट होने के बाद भी लोग इसके बारे में अपेक्षाकृत शांत बने रहे। विशेषज्ञ ने गला रुंध जाने तक इस बात पर जोर दिया कि हंटर वीर का अस्तित्व कोरिया गणराज्य और उसके लोगों के लिए एक असीम आशीर्वाद है। दुर्भाग्य से ये स्पष्ट था कि पृथ्वी पर हर देश को ऐसी किस्मत नहीं मिलेगी।
वास्तव में उत्कृष्ट शिकारियों की संख्या बहुत कम थी और वे समान रूप से फैले हुए भी नहीं थे। उन अति विशाल गेट्स के प्रभाव क्षेत्र के भीतर कई देशों के पास काफ़ी कमज़ोर हंटर प्रणालियाँ थीं, इसलिए ये स्पष्ट था कि अशांति और अधिक बढ़ती जाएगी। बात यहाँ तक पहुँच गई कि लोग जोरदार तरीके से मांग करने लगे कि अधिक कर चुकाने की कीमत पर अधिक उच्च रैंक वाले हंटर्स को काम पर रखा जाना चाहिए, भले ही यह उनकी सुरक्षा में एक और लड़ाकू को शामिल करने के लिए ही क्यों न हो। इस बीच कई सरकारें अपनी हैरानी को छिपा नहीं पाईं, जब कई धनी लोगों ने जो कर वसूली के मौसम में दांत पीसते थे, उन्हें आर्थिक सहायता देने का वचन दिया। और इसलिए जैसे जैसे आसन संकट की आशंका बढ़ती गई, अपने अपने देशों का प्रतिनिधित्व करने वाले दिग्गज लोग कोरियाई शिकारी संघ के अनुरोध पर प्रतिक्रिया देने के लिए कोरिया की राजधानी सियोल में एकत्रित हुए। इस यात्रा से उन्हें बस एक ही चीज़ चाहिए थी, और वह थी दुनिया भर में एक साथ दिखने वाले आठ विशालकाय द्वारों के बारे में जानकारी प्राप्त करना। चूँकि यह जानकारी हंटर वीर द्वारा प्रदान की जानी थी, वह व्यक्ति जिसने पहले सुपर मैसिव गेट से अविश्वसनीय परिणाम प्राप्त करने में कामयाबी हासिल की थी, इसलिए उनकी अपेक्षाएँ स्वाभाविक रूप से बहुत बड़ी थीं। वाह वाह, एक व्यक्ति ने धीमी सांस ली। यह कोई और नहीं बल्कि हंटर ब्यूरो के निदेशक डेविड ब्रेनन थे, जिन्होंने अपने ही राष्ट्रपति द्वारा परेशान किए जाने के बाद कोरिया की यात्रा करने का विकल्प चुना था। उन्होंने अपने माथे पर लगे ठंडे पसीने को रूमाल से पोंछा और अपने आसपास बैठे सभी लोगों के चेहरों पर नजर डाली। बहुत सारे लोग आए, राष्ट्रपति, सरकारी मंत्री, गिल्ड मास्टर्स, विभिन्न शिकारी संघों के अध्यक्ष। हंटर ब्यूरो के निदेशक इनमें से ज़्यादातर लोगों के चेहरे जानते थे। वे वाकई बहुत बड़े नामी लोग थे, इसलिए सिर्फ उनका नाम ही उन्हें उनके देश में पहचान लेने के लिए काफ़ी था। उनके चेहरों पर घबराहट के भाव देखकर निर्देशक ने अपनी ठोड़ी के किनारे पर जमा पसीना पोंछा। चाहे कोई भी हो, हर कोई गर्मी महसूस कर रहा है, हो। वे सभी ऊपर से शांत और संयमित दिख सकते हैं, लेकिन वे ये भी जानते थे कि अंदर से उनमें से हर एक बेचैनी से अपने पैर पटक रहा था। खैर, खुद निर्देशक भी ऐसा ही महसूस कर रहे थे। ये कितना अच्छा होगा यदि हंटर वीर आगे आकर कहें कि यह गेट संकट बिना किसी परेशानी के समाप्त हो जाना चाहिए और इसमें चिंता की कोई बात नहीं है। काश वह ये संदेश उच्च अधिकारियों तक पहुंचा पाता, तो उस पर दबाव बनाने में व्यस्त अमेरिकी राष्ट्रपति तुरंत पीछे हट जाते। दूसरे शब्दों में कहें तो यह उसके क्षतिग्रस्त गौरव को पुनः स्थापित करने का एक शानदार अवसर होगा। हालाँकि अगर सच्चाई पूरी तरह से इसके विपरीत होती तो निर्देशक को लगा कि उसका दिल धड़क रहा है। उसने अपनी सूखी लार को निगला और समय की पुष्टि की। उसकी कलाई घड़ी ठीक दो बज के पचपन मिनट पर इशारा कर रही थी। घोषणा समय तक पाँच मिनट शेष थे। टिक टॉक। आज किसी कारण से असामान्य रूप से तेज आवाज में सुनाई देने वाली सेकंड हैंड की टिक टिक की आवाज सुनते हुए निर्देशक ने अपना कठोर चेहरा ऊपर उठाया। लगभग उसी समय छाया सेना का निरीक्षण समाप्त करने के बाद वीर ने अपने बगल में बैठे बेलियन से पूछा, उन सेनाओं का क्या होगा जिनका नेतृत्व कोई सम्राट नहीं करता? उन सेनाओं के मार्शल मृत शासकों के स्थान पर सैनिकों की कमान संभालेंगे। उन्होंने आगे स्पष्टीकरण देते हुए कहा कि जायंट्स की सेना का नेतृत्व उसके मार्शल द्वारा किया जा रहा था, क्योंकि उनके राजा को शासकों ने पकड़ लिया था।
वीर ने समझ में सिर हिलाया। दुनिया भर में कुल आठ गेट दिखाई दिए। संप्रभु विहीन सेनाओं के लिए गेट्स की घटना को अब समझाया जा सकता है अगर मार्शल उनकी कमान संभाल रहे होते। तभी वीर के दिमाग में अचानक एक और सवाल उभरा, अगर मैं मर गया तो क्या आप शैडो आर्मी की कमान उसके ग्रैंड मार्शल के रूप में संभालेंगे? बेलियन ने अपना सिर हिलाया। हमारे जीवन आपके साथ बंधे हैं, मेरे राजा। यदि आप चले गए तो हम भी शून्य में लौट जाएँगे। जब तक उनके मालिक का सिर सही जगह पर लगा रहेगा, तब तक किसी भी सैनिक की जान नहीं जाएगी। छाया सेना का मज़बूत पक्ष उसके सैनिकों की वफादारी थी जो केवल अपने मालिक की खातिर आगे बढ़ते थे और अपनी जान की भी परवाह नहीं करते थे। लेकिन अगर इसे उलट दिया जाए तो जैसे ही उनके स्वामी को कोई गंभीर समस्या आती है तो छाया सेना वहीं पर समाप्त हो जाती है। पक्ष और विपक्ष मूलतः एक सिक्के के दो पहलुओं की तरह काम करते हैं। परिस्थिति के अनुसार अच्छाई बुरी बन सकती है, जबकि कमजोरी ताकत बन सकती है। निश्चित रूप से उसके दुश्मन इस बात को नज़रअंदाज नहीं करेंगे, है न? क्या इसका मतलब यह नहीं था कि वह इसका फायदा भी उठा सकता था? वीर अपने विचारों में डूब गया और उसकी आँखों में कुछ देर के लिए चमक आ गई। तभी दूसरी तरफ से एक अलग आवाज़ ने उसे संबोधित किया, मेरी लीग, यह इग्रिट था। हमारे पास पूर्ण पैमाने पर युद्ध का कोई मौका नहीं है, महाराज। एक मध्यम आवाज़ जो शक्ति और दृढ़ विश्वास से भरी हुई थी, धीमी, गहरी आवाज़ में बोली गई। उसे इग्रिट से बातचीत शुरू किए हुए काफ़ी समय हो गया था, लेकिन वीर अभी भी उस आवाज़ से उबर नहीं पाया था। अब गंभीरता से वह उस हल्के, फुर्तीले दिखने वाले कवच में सुसज्जित था, तो उसे ऐसी मर्दाना आवाज़ की क्या आवश्यकता थी। इग्रिट के अनुसार वह मानव प्राणियों के इतिहास में अब तक का सबसे महान शूरवीर माना जाता था, इससे पहले कि वह पिछले छाया सम्राट की शक्तियों के माध्यम से पुनर्जन्म लेता, इसलिए ये समझना मुश्किल नहीं था कि उसकी आवाज़ में मर्दानगी का वह अति उच्च स्तर कहाँ से आया। लेकिन फिर भी इस असामंजस्य की भावना के बारे में मुझे क्या करना चाहिए? चाहे वह वीर की परेशानी के बारे में जानता था या नहीं, इग्रित ने शांतिपूर्वक अपनी चिंता व्यक्त करना जारी रखा। पूर्व छाया सम्राट के विपरीत, जो शासकों के विरुद्ध लड़ाई के बारे में सशंकित हो गया था और उसने अपनी सेना को बढ़ाना बंद कर दिया था, अन्य सम्राटों ने पीछे नहीं हटे और लगातार अपनी सेनाओं के आकार को बढ़ाया और बढ़ाया। आपके विचार में युद्धक शक्ति में कितना बड़ा अंतर है? इस बार बेलियन ने जवाब दिया, हम निश्चित नहीं हो सकते, लेकिन ये सौ गुना से भी अधिक बड़ा हो सकता है। केवल बेरू के पास अन्य सेनाओं के पैमाने को जानने का कोई तरीका नहीं था, इसलिए वह चुपचाप अपने मालिक और अन्य मार्शलों की बातचीत सुनता रहा। वीर की अभिव्यक्ति कठोर हो गई। क्या इसका मतलब यह नहीं था कि सर्वोत्तम स्थिति में भी उसके शत्रुओं के पास दस मिलियन से अधिक सैनिक होंगे? सौ बार, हो, वीर ने धीमी आवाज में जवाब देने से पहले संख्याओं पर विचार किया। वैसे भी मैंने कभी भी व्यापक पूर्ण पैमाने पर युद्ध की योजना नहीं बनाई थी। यहाँ उनका तात्पर्य ये था कि उन्होंने अपनी सेना के लाभ को त्यागते हुए पूर्ण पैमाने पर युद्ध के विचार को कभी भी स्वीकार नहीं किया, जहाँ कोई भी सभी बन सकता था या सभी वापस एक हो सकते थे। अभी भी वीर के मन में भविष्य में होने वाली लड़ाइयों की तस्वीरें घूम रही थीं।
थोड़ी देर की खामोशी के बाद ब्ररर ब्ररर वीर ने अपनी जेब से शोर मचाते हुए अपना स्मार्टफोन निकाला। उन्होंने कॉल उठाया, लेकिन इससे पहले कि वे कुछ कह पाते, डिवाइस के स्पीकर से परिचित आवाज आई। मिस्टर वीर, यह मैं हूँ, वुजिन चेओल। हाँ, नमस्ते। जैसा कि आपने अनुरोध किया है, विभिन्न देशों के प्रतिनिधि सभागार में एकत्र हुए हैं। अब आप कहाँ हैं, मिस्टर वीर? इसका उत्तर देने से पहले वीर ने चुपचाप पीछे देखा। हर जगह भीषण लड़ाई के निशान थे। जमीन जो भयावह रूप से उखड़ी हुई थी, उखड़ी हुई थी और टुकड़ों में बिखरी हुई थी, जहां तक उसकी नज़र जा सकती थी, फैली हुई थी। हरे जंगल, पेड़ों का समुद्र बनाने वाले सभी पेड़ बिना किसी निशान के गायब हो गए थे। ये छाया सेना द्वारा तीन समूहों में विभाजित होने के बाद नकली युद्ध लड़ने का अंतिम परिणाम था। माना द्वारा गढ़ी गई पृथ्वी भयावह प्रभाव बलों से पूरी तरह से पलट गई थी। जापानी शिकारी संघ को वीर ने पहले ही चेतावनी दे दी थी और इसलिए उन्हें अपने जासूसी उपग्रह के माध्यम से प्रवेश निषिद्ध क्षेत्र के विनाश को देखने का मौका मिला। हालांकि देखने वाले सभी लोग अपने उपग्रह द्वारा पकड़ी गई भारी मात्रा में जादुई ऊर्जा के टकराव पर अपने आश्चर्य को छिपा नहीं सके। उन्होंने जो शक्ति देखी वह शैडो आर्मी की असली ताकत थी और वीर को भी वह ताकत देखने को मिली। इस अनुभव के जरिए उन्हें अपनी सेना की युद्ध क्षमता का सही सही आकलन करने का मौका मिला। अंतिम परिणाम पूरी तरह से संतोषजनक रहा। वीर ने पीछे देखना बंद कर दिया और अपनी नज़र वापस सामने की ओर घुमा ली। एक लाख से ज़्यादा सैनिक वीर के सामने ज़मीन पर घुटनों के बल बैठे थे, अपने आका के अगले आदेश का इंतजार कर रहे थे और एक भी मांसपेशी नहीं हिला रहे थे। जब काफ़ी देर तक बातचीत करने के बाद भी वीर का जवाब नहीं आया तो एसोसिएशन के अध्यक्ष वुजिन चेओल ने सावधानीपूर्वक फोन पर पूछताछ की। मिस्टर वीर। वीर के होठों के कोने ऊपर उठ गए और उसने यथासंभव तथ्यात्मक ढंग से उत्तर दिया, हाँ, मैं अभी अभी वहां पहुंचा हूं। तुम आ गए, लेकिन कब? वुजिन चेओल ने अपने अधीनस्थों को आदेश दिया था कि जैसे ही वीर कार्यक्रम स्थल पर पहुंचे, उसे सूचित कर दिया जाए, इसलिए उसने पीछे मुड़कर हैरान स्वर में पूछा था। लेकिन उसी क्षण उसने देखा कि वीर उसके ठीक पीछे खड़ा है। केवैक। वुजिन चेओल ने अनजाने में ही आश्चर्य से एक गहरी सांस ली और एक पल के लिए अपनी आंखें झपकाईं, फिर उसके होठों पर एक असहाय मुस्कान उभरी। उसने चुपचाप अपना फोन जेब में रख लिया। मुझे लगता है कि अब इस सवाल का कोई मतलब नहीं रह गया है। आप जानते ही हैं, आपसे पूछा जा रहा है कि आप कहाँ हैं। वीर ने भी उस मुस्कान का जवाब दिया और जवाब में एक बार अपने कंधे उचका दिए। फिलहाल वे ऑडिटोरियम के वेटिंग रूम में खड़े थे। उस दरवाजे के बाहर हर खाली सीट पर अलग अलग देशों के प्रतिनिधि वीर के आने का बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। वुजिन चेओल ने वर्तमान समय की पुष्टि की। उनके फोन की स्क्रीन पर लगी घड़ी ने उन्हें बताया कि घोषणा के समय में अभी दो मिनट बाकी हैं। इसका मतलब है कि अभी थोड़ा समय बाकी है। उसे एक अप्रत्याशित सहजता का एहसास हुआ और उसने अपना सिर ऊपर उठाया। मिस्टर वीर, क्या तुम सचमुच इन लोगों को सच बताने की योजना बना रहे हो? हाँ, मैं हूँ। एक बार जब उन्हें सच्चाई का पता चल जाएगा तो हर जगह भारी अशांति फैल सकती है और कुछ देश ऐसी अशांति से निपटने में सक्षम नहीं होंगे। मुझे पता है कि यह एक स्पष्ट घटनाक्रम होगा। यहाँ तक कि शासकों को भी पता था कि चीज़ें इस तरह से सामने आएंगी और उन्होंने अंत तक अपने इरादे छिपाए रखे।
हालाँकि, यदि आगामी घटना के माध्यम से सब कुछ समाप्त हो जाए तो क्या किसी को कम से कम यह नहीं पता होना चाहिए कि उसके साथ क्या हो रहा है? मेरा मतलब है, ये बहुत ही अनुचित बात है कि आपको यह नहीं पता कि आपकी मौत कैसे हुई, है न? इसीलिए वीर ने सबको सच बताने का फैसला किया। आखिरकार, सिर्फ उसे ही नहीं, बल्कि उसे भी अपने दिल को तैयार करने के लिए समय की ज़रूरत होगी। वीर के दृढ़ निश्चयी भाव को देखकर एसोसिएशन के अध्यक्ष वू जिन चियोल केवल अपना सिर हिला सके। मैं समझ गया, अगर आपने यही फैसला किया है तो। वीर वू जिन चेओल के पास से गुजरा और सभागार की ओर जाने वाले दरवाजे के पास पहुंचा, लेकिन तभी बाद वाले को कुछ पता चला और उसने जल्दी से आवाज लगाई, माफ करना मिस्टर वीर। प्रश्नवाचक चिन्ह प्रश्नवाचक चिन्ह। वीर ने भ्रमित भाव से मुंह घुमाया और वू जिन चेओल ने जवाब में शर्मिंदगी का भाव बनाया और अपना मुंह खोल दिया। बाहर बहुत सारे पत्रकार आपका इंतजार कर रहे हैं। ओह, वीर ने अपने वर्तमान कपड़ों को देखा। वह अपने सैनिकों को नियंत्रित करने के लिए पिछले कुछ दिनों से प्रवेश वर्जित क्षेत्र में रह रहा था, इसलिए इस समय उसके कपड़ों की हालत काफी दयनीय थी। अब मुझे क्या करना चाहिए? हालांकि बात यह थी कि वह एक साधारण मामले को बड़ा मुद्दा नहीं बनाना चाहते थे, जैसे कि दूसरे स्थान पर जाकर कपड़े बदलना आदि। लेकिन फिर वह अब स्टोर में उपलब्ध किसी भी पोशाक को खरीद कर उसे पहन नहीं सकता था, जैसा कि वह पहले करता था। थोड़ा रुको, स्टोर से कपड़े खरीदें। सिस्टम के चले जाने के बाद वह अब स्टोर की सेवाओं का उपयोग नहीं कर सकता था, लेकिन सिस्टम ने खुद को बनाए रखने के लिए जिस शक्ति का उपयोग किया था वह शुरू में शैडो सॉवरेन की थी। उस स्थिति में कपड़े बनाना और उन्हें पहनना सैद्धांतिक रूप से कम से कम उसके लिए पूरी तरह से संभव था। उस पल वीर को एकमात्र कपड़ों का प्रकार याद आया जिसे वह अभी बनाने में सक्षम होना चाहिए। शुआहक। पलक झपकते ही प्रतीक्षा कक्ष अचानक काले धुएं से भर गया और मानो वह जीवित हो, उसने जल्दी से वीर के शरीर को घेर लिया। हेवेक। वुजन चेओल डर के मारे उछल पड़ा और जल्दी से कई कदम पीछे हट गया। उसकी भौहें ऊपर उठ गईं। काला धुआं वीर पर काले कवच में बदल गया था। इस बारे में कैसा है? अब सामान्यतः शिकारी हमेशा डेविल्स और उनकी अलौकिक शक्तियों से खुद को बचाने के लिए कवच पहनना सुनिश्चित करते थे। जब इन असाधारण दिखने वाले उपकरणों को वीर जैसे शक्तिशाली हंटर के ऊपर रखा गया तो एक जबरदस्त दबाव स्वतः ही उसके अंदर से निकलता हुआ प्रतीत हुआ। वुजिन चियोल इस अद्भुत आभा से पूरी तरह से अभिभूत हो गया और जवाब देने के लिए अपने होंठ भी मुश्किल से हिला पाया। ये ये वास्तव में कुछ और है। वीर ने हल्की मुस्कान बनाई। मैं इसे एक प्रशंसा के रूप में लूंगा। वीर दरवाजे की ओर मुड़ा और धीरे धीरे सभागार में प्रवेश किया। लगभग एक पल में स्थल के भीतर का सारा महत्वहीन शोर गायब हो गया। हंटर वीर, वह अंततः यहाँ है। यहाँ एकत्रित हुए हर व्यक्ति का ध्यान मंच पर खड़े एक व्यक्ति वीर पर था। उसने उनके चेहरों पर एक गहरी नजर डाली और अपने दिमाग में घूम रहे कई विचारों को शांति से व्यवस्थित किया। वह इन लोगों को ये बताने के लिए यहाँ आया था कि क्या होने वाला है इस दुनिया को नष्ट करने की इच्छा रखने वाली आठ महान सेनाओं के आगमन के बारे में।
साथ ही ये तथ्य कि इनमें से प्रत्येक सेना अराजकता की दुनिया के सैनिकों से बनी है, जिनके खिलाफ लड़ना मानवता के लिए बहुत मुश्किल होगा। वे आधिकारिक घोषणा का इंतजार कर रहे थे और उनके चेहरे पर चिंता के भाव थे। लेकिन सच्चाई जानने के बाद उनके चेहरे पर क्या बदलाव आया? उनके दिलों में बढ़ता तनाव पूरी तरह से वीर तक पहुंच गया और परिणामस्वरूप उसकी अभिव्यक्ति भी काली पड़ गई। सभी ने अपनी सांस रोककर उसकी आवाज़ सुनी। सभागार में शायद पहले भी शांति रही होगी, लेकिन अब ये पहले से भी ज़्यादा शांत था। थोड़ी देर बाद वीर को माइक्रोफोन की सहायता की आवश्यकता नहीं पड़ी और उसने बोलने के लिए बस माना को अपने स्वरयंत्र में लोड कर लिया। मुझे पता है कि सभी के लिए चीज़ें अविश्वसनीय रूप से कठिन हो जाएंगी। उसकी आवाज़ उस भयावह रूप से शांत सभागार में धीरे धीरे गूंज रही थी। वीर के कान प्रतिनिधियों के सूखी लार निगलने और उनके हिंसक रूप से धड़कते दिल की आवाज़ें सुन सकते थे। मज़ेदार बात यह है कि जितनी तेज धड़कनें उनके दिल की होती गईं, उतना ही शांत वीर का दिल भी होता गया। उसकी आंखों में चमकती रोशनी पहले से ज़्यादा दृढ़ हो गई। क्या मैं वास्तव में पहले से अधिक शांत महसूस कर रहा हूँ? एक निश्चित क्षण के बाद वीर ने अपना संयम पूरी तरह से वापस पा लिया था। उन्होंने शांतिपूर्वक अपने श्रोताओं को इन समापन शब्दों के साथ संबोधित किया। हालांकि कोई भी जीवित व्यक्ति आगामी लड़ाई से बच नहीं पाएगा। वे जीव आपके सामने आएंगे और वे आपकी हर प्रिय चीज़ को नष्ट करने की कोशिश करेंगे। एपिसोड 234। वीर की लंबी व्याख्या समाप्त होते ही प्रतिनिधियों के चेहरों पर एक बेकाबू घबराहट तैर गई। यहाँ तक कि सावधानी से चुने गए पत्रकारों का दल भी अपना काम भूल गया और एक दूसरे की प्रतिक्रियाओं को देखने में व्यस्त हो गया। शोरगुल, शोरगुल। वह सभागार जो पहले भयानक सन्नाटे में डूबा हुआ था, अब क्षण भर में तेज आवाज वाले शोर से भर गया। अंततः कोई अपनी भय भरी जिज्ञासा को दबा नहीं सका और वीर पर चिल्लाया, तुम उम्मीद करते हो कि हम उस कहानी पर विश्वास कर लेंगे? कोई भी इस कहानी पर कैसे विश्वास कर सकता है कि इस धरती पर सब कुछ नष्ट करने में सक्षम भयानक जीव इस ग्रह के करीब आ रहे हैं? बुजुर्ग व्यक्ति की आवाज में अब हताशा की भावना साफ झलक रही थी। सबूत, मुझे सबूत दिखाओ। उसके बिना मैं तुम पर कभी विश्वास नहीं करूंगा। ये सही है। क्या आपके दावे इतने बेतुके नहीं हैं कि उन पर विश्वास करना कठिन है? अचानक आपने हमें बताया कि कामिश जैसे सैकड़ों जीव दिखाई देंगे, लेकिन इसका क्या मतलब हो सकता है? मनुष्य जब किसी ऐसी वास्तविकता का सामना करते हैं जिससे वे निपट नहीं सकते, तो वे अपने बचाव के लिए स्वतः ही उसे नकारने या क्रोधित होने का सहारा लेते हैं। विभिन्न राष्ट्रों के ये प्रतिनिधि जानबूझकर उन कई चमत्कारों को भूल गए जो वीर ने उन्हें अब तक दिखाए थे, और अपने इनकार के उग्र शब्दों को मंच पर खड़े वीर की ओर निर्देशित किया। उनके लिए ये दुर्भाग्यपूर्ण था, उनके हाथों का एक झटका ही उन्हें तुरंत चुप कराने के लिए पर्याप्त था। हे दर्जनों गेट्स अचानक वीर के ठीक पीछे प्रकट हुए। प्रभु की शक्तियों का प्रयोग करते हुए उन्होंने कई दर्जन द्वार निर्मित किए, जो मूलतः विभिन्न आयामों को जोड़ने वाले द्वार थे। मुझे गेट्स बनाने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि छाया के माध्यम से यात्रा करना मेरे लिए तेज है, लेकिन फिर भी इन लोगों को समझाने के लिए इस तरीके से ज़्यादा कारगर कुछ नहीं हो सकता। वह बिना ज़्यादा मेहनत किए एक इंसान के आकार के गेट्स तैयार कर सकता था।
वीर ने गेट्स की ओर देखना बंद कर दिया और अपनी नज़र दर्शकों की ओर घुमा ली। निश्चित रूप से एकत्रित प्रतिनिधियों, पत्रकारों और यहाँ तक कि कोरियाई शिकारी संघ के कर्मचारियों में से एक भी व्यक्ति, जो वीर के शब्दों पर पूरी तरह से भरोसा करता था, अपना मुँह बंद नहीं कर सका, अपनी निगाहें दूसरी ओर मोड़ना तो दूर की बात थी। वे क्या वे सभी गेट्स नहीं हैं? बब लेकिन ऐसी बात कैसे हो सकती है? हंटर वीर गेट्स को बना सकते हैं और केवल इतना ही नहीं, इन सभी लोगों के सामने एक ही समय में उनमें से कई को। वहाँ उपस्थित सभी लोगों की आँखें ज़ोर ज़ोर से कांपने लगीं, मानो अभी भूकंप आ रहा हो। हंटर ब्यूरो के निदेशक डेविड ब्रेनन ने अविश्वास में अपनी आँखें मलना जारी रखा। वह एक ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने व्यक्तिगत रूप से ड्रैगन कामिश को कालकोठरी से बाहर निकलते समय इस दुनिया में अपना पहला कदम रखते देखा था, लेकिन फिर भी वह इस पर विश्वास नहीं कर सके। जैसा मैंने सोचा था, ये काम कर रहा है। वीर प्रभु की शक्तियों को देखने के बाद उनकी प्रतिक्रियाओं से संतुष्ट हो गया और उसने अपने पीछे द्वार बंद कर लिए। मानो एक सेकंड पहले जो कुछ हुआ वह एक भ्रम था, प्रत्येक गेट बिना किसी निशान के गायब हो गया, गवाहों की पलक झपकने से भी पहले। अरे, नहीं, उसी समय एक रिपोर्टर को ऐसा महसूस हुआ कि उसका दिल धड़क रहा है। उसने तुरंत अपने बगल में खड़े दूसरे रिपोर्टरों से पूछा, क्या किसी ने उन गेट्स की तस्वीरें ली हैं? इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि यह कैमरा है या फोन, क्या किसी ने उस घटना को रिकॉर्ड किया है? आह, रिपोर्टर वहीं पर निराश होने लगे, कुछ ने अपने सिर को पकड़ लिया जबकि कुछ ने दर्दनाक कराहना शुरू कर दिया। ये सब बहुत तेजी से हुआ और वे सभी अपने होश खो बैठे थे, इसलिए वे यहाँ जो कुछ हुआ उसका दृश्य प्रमाण लेना भूल गए थे। मानो पत्रकारों के बीच पनप रही अशांति एक संकेत थी, अगले ही पल सभागार के सभी कोनों से सदमे और घबराहट की आवाज़ें फूट पड़ीं। शोरगुल शोरगुल, इस विशाल खुले आंतरिक भाग में तेज आवाज़ें गूंज रही थीं, जिससे कान के पर्दे हिल रहे थे। लेकिन फिर हंटर वीर, ब्रिटिश प्रतिनिधि अचानक अपनी सीट से उठे और अपनी तीखी चीख से सबका ध्यान अपनी ओर आकर्षित करने में सफल रहे। क्या ये हो सकता है कि आप उनमें से एक हैं? जो जीव पहले सुपरमासिव गेट से प्रकट हुए थे, क्या उन्हें हम सभी को मारने के लिए यहाँ नहीं बुलाया गया था? उनके कथनों ने यहाँ मौजूद लगभग सभी लोगों को एकदम से स्तब्ध कर दिया। वे अनजाने में ही सबसे खराब स्थिति की कल्पना कर बैठे, यही कारण था। हंटर मिस्टर वीर के दुश्मन की तरफ होने का एक अस्पष्ट, निराकार डर इन लोगों के दिलों में संक्रमण की तरह फैलने लगा। खैर, क्या उसने गेट्स बनाने की शक्ति का प्रदर्शन नहीं किया जिसने इतने सारे इंसानों को उनकी आँखों के सामने मौत और आतंक की चपेट में ला दिया? वीर कुछ देर तक बिना कुछ कहे ब्रिटिश प्रतिनिधि को देखता रहा। तभी ब्रिटिश प्रतिनिधि को अपनी गलती का एहसास हुआ। यदि हंटर वीर वास्तव में मानवता के पक्ष में था तो इस आदमी ने अपने डर के कारण खुद को निश्चित रूप से बेवकूफ़ बना लिया, लेकिन यदि इसके विपरीत सच निकला तो क्या इसका मतलब यह नहीं है कि अब उसके लिए अपना जीवन बचाना बहुत मुश्किल होगा? आह, ओह, ठीक है, बेशक, मैं, ओह, बिना किसी शर्त के आप पर विश्वास करता हूँ, मिस्टर वीर। ब्रिटिश प्रतिनिधि का चेहरा एक पल में पीला पड़ गया और उसके वाक्य के अंत धीरे धीरे छोटे होते गए।
वीर ने आह भरी, मानो उसे ये सब बेवकूफ़ी भरा लग रहा हो। फू, उसने वही किया जिसके लिए वह यहाँ आया था। वीर को इन लोगों से विनती करने या उनसे उस पर विश्वास करने के लिए कहने की ज़रूरत महसूस नहीं हुई। चाहे आप मेरी बातों पर यकीन करें या न करें, चाहे आप मेरी बातों को स्वीकार करें या न करें, यह आपकी मर्जी है। मैंने अपनी बात कह दी है, इसलिए अब आप सभी अपना मन बना लें। रिपोर्टरों को लगा कि घोषणा समाप्त हो गई है, और इससे उन्हें अंततः उस स्तब्धता से मुक्ति मिल गई जिसमें वे एक के बाद एक लगातार हमलों के कारण फंस गए थे। जल्द ही कैमरे की फ्लैशें तेजी से चमकने लगीं। Click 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 click. वीर ने दर्शकों पर एक आखिरी नज़र डाली और जैसे ही वह मुड़ने वाला था, अमेरिकी हंटर ब्यूरो के निदेशक डेविड ब्रेनन ने अंततः उस चुप्पी को तोड़ने का निर्णय लिया जो उन्होंने अब तक बनाए रखी थी और उन्होंने अपना हाथ ऊपर उठाया। वीर ने उसे पहचान लिया क्योंकि वे पहले भी एक दूसरे से मिल चुके थे। उसने अमेरिकी की ओर इशारा किया। निर्देशक ब्रेनन। चेहरे पर सख्त भाव लिए निर्देशक धीरे से अपनी सीट से उठ खड़ा हुआ। यहाँ मौजूद कोई भी ऐसा नहीं था जो हंटर ब्यूरो के नेता का नाम न जानता हो, इसलिए लगभग तुरंत ही सभागार में फिर से सन्नाटा छा गया। काफी समय हो गया, मिस्टर वीर। उन्होंने विनम्रता से अपना सिर झुकाया और वीर ने भी सिर झुकाकर उनका अभिवादन किया। निर्देशक ने वहीं से अपनी बात जारी रखी। अब मुझे समझ में आ गया है कि उन गेट से क्या निकलेगा। पहले सुपर मासिव गेट से निकले सौ हजार से ज्यादा काले डेविल। शुक्र है, वे हंटर मिस्टर वीर के अधीनस्थ निकले, जिन्हें संयोग से एक संप्रभु की शक्तियां विरासत में मिली थीं, और उसने तुरंत उन्हें अपने अधीन कर लिया। और अब आज इस स्थान पर यह सत्य पूरी तरह से उजागर हो चुका है कि अन्य जीव जो प्रवेश करने वाले हैं वे मानवता के मित्र नहीं हैं। उस स्थिति में मानव जाति को इस पर क्या प्रतिक्रिया देनी चाहिए? निर्देशक ने अपने कांपते दिल को शांत करने की कोशिश की और सावधानी से अपना सवाल पूछा, हमें आगे क्या करना चाहिए? वीर ने चुपचाप कुछ देर तक निर्देशक का अध्ययन किया, फिर धीरे धीरे अपनी नज़र बदलकर सभागार में उपस्थित प्रत्येक व्यक्ति के चेहरों पर ध्यान दिया। अपनी आंखों के माध्यम से वह उनकी चिंताओं, बेचैनी, घबराहट, भय, सदमे, भ्रम आदि को महसूस कर सकता था। वास्तव में उसकी संवेदी धारणा जो मानव की सीमाओं से बहुत आगे निकल गई थी, हमेशा मददगार साबित नहीं हुई, खासकर इस तरह की स्थिति में। थोड़ी देर बाद वीर ने अपना मन बना लिया और उन्हें सबसे अच्छी सलाह दी जो वह सोच सकता था। मैं प्रार्थना करता हूं कि आप उन गेटों से जितना संभव हो सके उतना दूर चले जाएं। जितना हो सके। मुझे उम्मीद है कि आप सबसे दूर की जगह पर चले जाएंगे, भले ही वह थोड़ी ही दूरी पर हो। वीर द्वारा प्रदान की गई जानकारी से उत्पन्न हलचल बहुत बड़ी थी। ये जानकारी किसी और ने नहीं बल्कि वीर ने दी थी। एक ऐसे व्यक्ति ने जिसने पहले सुपरमैसिव गेट के साथ एक अविश्वसनीय तमाशा बनाया और पूरी दुनिया को चौंका दिया, उन्हें ये जानकारी दी थी। लोगों ने विशाल डेविल सेनाओं के आक्रमण के बारे में चेतावनी सुनी, जिनके खिलाफ मानवता कभी नहीं लड़ पाएगी, और भय से ग्रसित होकर उन्होंने स्वयं को गेट से जितना संभव हो सके उतना दूर रखने के लिए हर संभव प्रयास करना शुरू कर दिया। हर सड़क पर गाड़ियों की भीड़ लगी हुई थी। हर गली में गाड़ियों के हॉर्न की आवाज़ें गूंज रही थीं। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप किस अखबार पर नज़र डालते हैं, वीर का चेहरा और उसके साथ लिखे तीन शब्द हर एक मुखपृष्ठ पर छाए हुए थे।
दूर चले जाओ, ये शब्द पूरे विश्व को संगठित करने के लिए पर्याप्त थे। हालाँकि, बात यह थी कि जब लोगों का आंदोलन बड़े पैमाने पर हो जाता है तो ये स्वाभाविक था कि उस आंदोलन का विरोध भी बढ़ेगा। ऐसा नहीं था कि सभी ने वीर की बातों पर यकीन किया। खास तौर पर जे मिल्स नाम के इस कनाडाई शिकारी के लिए, जिसने पूरे आत्मविश्वास के साथ अपनी आपत्तियाँ ज़ाहिर की। संयोग से, कनाडा का गेट आठ सुपर मैसिव गेट्स में सबसे बड़ा पाया गया। उसे बताओ कि वह अपनी बकवास कहानी ले सकता है और उसे फेंक सकता है। हंटर चैनल पर एक कार्यक्रम में अपनी बात कहने के लिए आमंत्रित किए जाने पर कनाडाई हंटर ने स्टूडियो में बैठे विशेषज्ञों के सम्मानित पैनल के सामने वीर की बुराई करना शुरू कर दिया। अगर मुझे हंटर मिस्टर वीर का निजी संपर्क नंबर पता होता तो मैं भी यही बात कहता। अगर संयोग से कोई ऐसा व्यक्ति जो उसे व्यक्तिगत रूप से जानता हो, ये शो देख रहा हो तो मैं चाहता हूँ कि तुम वही दोहराओ जो मैंने अभी यहाँ कहा है। ठीक है, गर्म माहौल को ठंडा करने के लिए मेजबान ने तुरंत मानक प्रसारक की मुस्कान अपना ली। अरे, वहाँ, चलो सब पहले सांस लेते हैं। फिर भी, मिस्टर वीर दुनिया के सबसे बेहतरीन शिकारियों में से एक है है न? क्या हमें वाकई उसके जैसी क्षमता वाले शिकारी द्वारा दी गई चेतावनी को नज़रअंदाज कर देना चाहिए? जे मिल्स की हंटर रैंकिंग सूची में केवल सत्रहवें स्थान पर थी। इस तथ्य पर विचार करते हुए भी कि वह एक अपेक्षाकृत नौसिखिया था जिसने केवल तीन साल पहले ही अपना हंटर करियर शुरू किया था, किसी भी तरह से उसकी तुलना वीर से नहीं की जा सकती थी। वह खुद भी पहले से ही उनके बीच वर्ग के अंतर को स्वीकार कर चुके थे। फिर भी, हाँ, बेशक, मिस्टर वीर एक अविश्वसनीय शिकारी है। उसके पास थॉमस आंद्रे को नष्ट करने के लिए पर्याप्त शक्ति है, और फिर उन सभी बुलाए गए प्राणियों को भी, हालाँकि सिर्फ इसलिए कि वह एक अविश्वसनीय आदमी है, इसका मतलब यह नहीं है कि वह जो कुछ भी कहता है वह विश्वसनीय है। क्या मैं सही हूँ? उस स्थिति में क्या आपके पास कोई सबूत है जो मिस्टर वीर ने जो कहा है उसका खंडन करता हो? जे मिल्स ने उपहासपूर्वक मुस्कुराया। ओह, तो फिर वीर का क्या? उसके पास क्या सबूत है? जबकि मेजबान उपयुक्त उत्तर की तलाश में था, जे मिल्स ने सीधे कैमरे में देखा और बोल पड़े, यही मैं सोचता हूँ। वीर सियोल गेट के ठीक सामने खड़ा था, है न? और इसीलिए उसे वहां खड़ा देखकर सभी डरावनी काली चीजें घुटने टेक गईं। अगर वह कोई दूसरा हंटर होता और वह नहीं, तो कौन जानता है कि क्या वे डेविल उस व्यक्ति के सामने झुक जाते। कनाडाई हंटर की गर्दन की नसें उभरने लगी जब उसने अपनी आवाज़ ऊंची की मानो वह वीर को संबोधित कर रहा हो, जो घर पर कार्यक्रम देख रहा होगा। हंटर वीर, तुमने अपनी बकवास से दूसरे लोगों को डरा दिया होगा, लेकिन मैं तुम्हें ये बता दूं, तुम इन सभी गेट्स पर एकाधिकार नहीं कर पाओगे। क्यों? क्योंकि मैं तुमसे नहीं डरता, जरा सा भी नहीं। बीप। एसोसिएशन के अध्यक्ष वू जिन चेओल ने टीवी बंद कर दिया। उसने चुपचाप रिमोट नीचे रख दिया और अपनी नज़र उस ओर घुमा ली जहां वीर बैठा था। हम बात करते समय कनाडा में जे मिल्स के आसपास शिकारी इकट्ठा हो रहे हैं। ऐसा लगता है कि भारत जैसे मजबूत हंटर सिस्टम वाले देश अपने खुद के छापे की तैयारी कर रहे हैं।
वीर ने कुछ नहीं कहा और केवल अपना सिर हिलाया। शुरुआत में ये चुनाव उन्हें ही करना था। अब उन्हें बाकी सॉवरेन के खिलाफ होने वाली लड़ाई पर ध्यान केंद्रित करना था। मिस्टर वीर, संयुक्त राज्य सरकार आपके अगले कदम पर कड़ी नज़र रख रही है। नहीं, रुकिए, मुझे यकीन है कि मौजूदा परिस्थितियों में ये कहना कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी कि पूरी दुनिया आपकी हर हरकत पर नज़र रख रही है। वुजिन चेओल ने अपनी बातचीत को इस तरह आगे बढ़ाया और सावधानीपूर्वक विषय को उस ओर मोड़ दिया जिस पर वह बात करना चाहते थे। अब तुम क्या करोगे, मिस्टर वीर? उन्होंने अपने धड़कते दिल को नियंत्रित करने के लिए बहुत मेहनत की और साथ ही वीर की प्रतिक्रिया में किसी भी तरह के बदलाव पर नज़र रखी। मुझे मिस्टर वीर की निर्णय लेने की प्रक्रिया में बाधा नहीं बनना चाहिए। दरअसल, उसने अभी अभी वीर से कुछ छुपाया था, और ये तथ्य यह है कि वीर के लिए एसओएस अनुरोध दुनिया के सभी कोनों से आ रहे थे। सच तो यह है कि एसोसिएशन को अभी आने वाली सभी कॉलों के कारण ठीक से काम करना मुश्किल हो रहा था। इन सब के बीच, अमेरिकी जिनकी सीमा कनाडा के साथ लगती है, जो इस मामले में एक दुर्भाग्यपूर्ण घटना थी, वीर के सहायक के लिए बेताब थे, इतना कि बाहरी पर्यवेक्षकों को भी उन पर दया आ गई। शिकारी संघ की भूमिका शिकारियों की सहायता करना थी, ताकि वे अपना पूरा ध्यान डेविल्स का शिकार करने में लगा सकें। वुजिन चेओल ने कुछ नहीं कहा ताकि दिवंगत एसोसिएशन के अध्यक्ष गो गुनहुई द्वारा हमेशा ज़ोर दिए जाने वाले सिद्धांत के खिलाफ न चला जाए। इसके बजाय उन्होंने वीर के फैसले का इंतजार करना चुना। बुरी बात यह है कि वुजिन चियोल के विचार, जो वह उत्सुकता से उत्तर की प्रतीक्षा कर रहा था, कुछ हद तक धोखा खा गए, क्योंकि वीर ने कुछ समय पहले ही ये तय कर लिया था कि आगे क्या करना है। एक साथ सभी आठ सेनाओं के खिलाफ लड़ना असंभव है। उस स्थिति में उसे सबसे पहले दक्षिण कोरिया को खतरे में डालने वाले व्यक्ति से छुटकारा पाना था, जहां उसका परिवार रहता था। जहां तक शेष संप्रभुओं का सवाल है, वह उनसे बाद में निपटेगा, क्योंकि लड़ाई जितनी लंबी चलती, उसकी जीत की संभावना उतनी ही बढ़ती जाती, यही कारण था। सबसे पहले वीर ने अपना सिर उठाया और वू जिन चियोल से बात की। मैं चीन जा रहा हूँ।